नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका चैनल Agriakash में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हमें धान की फसल में कब कब यूरिया देनी चाहिए, कब कब खाद देनी चाहिए और उसे हमें कौन कौन से समय डालना चाहिए और साथ ही उसमें हमें क्या मिला के देना चाहिए। तो इस वीडियो में से सारी बातों के बारे में आपको जानकारी दूंगा, तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि खेती से जुड़ी हुई ऐसी ही वीडियोज, खेती से जुड़ी हुई जानकारियाँ हम आपके लिए लाते रहते हैं। धान की फसल में अच्छी पैदावार लेने के लिए हमें यूरिया सही समय पे देना होता है, सही समय पे हमें उसमें जिंक भी डालना होता है, पोटास भी डालना होता है। तो इस वीडियो में आपको यही जानकारी देने वाला हूँ। हमें यूरिया, जो पहली यूरिया है, हमें उस समय डालनी चाहिए जब कि पौधे बहुत मुलायम हैं, उस समय हमें पहली यूरिया डालनी चाहिए। और पौधे मुलायम हैं उस समय आप अगर चाहें तो मतलब स्प्रे के माध्यम से भी दे सकते हैं। जितनी यूरिया हमें डालनी है एक एकड़ में, अगर आपको ये नहीं पता कि कितने एकड़ में कितनी यूरिया डालनी है, कब कब डालनी है, या जो वैरायटियाँ आपने लगाई होंगी या जो मैंने वैरायटी लगाई है आपने कुछ और लगाई है, या और किसान भाई हैं जिन्होंने कुछ और वैरायटी लगाई है, तो अलग वैरायटी के हिसाब से हमें कितनी खाद देनी चाहिए उस पर मैंने एक वीडियो बनाया है, आपको आई बटन पर मिल जाएगा, आप वहां से जा कर के उस वीडियो को देख सकते हैं। और धान में पोटास के क्या फ़ायदे होना है, कैसे प्रयोग करना चाहिए, इसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाया है, तो उसको भी आप आई बटन में जा कर के देख सकते हैं। अभी हम करीब बात करेंगे कि हमें कितनी बार यूरिया देनी चाहिए और क्या मिला के देनी चाहिए, तो आज हम इस topic को कवर करेंगे। जैसे हमने बताया कि ये पहली यूरिया है, हमें जो 10 से 15 प्रतिशत यूरिया है उसको हमें स्प्रे के माध्यम से पहली बार में दे देना चाहिए। उसके बाद जो दूसरा यूरिया डालने का समय होता है ये काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। जब हमारे धान में टिलरिंग बढ़ रहे हैं या कल्ले निकल रहे हों, इसको आप टिलरिंग भी कह सकते हैं, कल्ले भी कह सकते हैं, या कहीं कहीं उसको पूंजा भी कहते हैं। तो जब उसमें उस समय निकल रहे हों, हमें उस समय उसमें यूरिया डालनी चाहिए, दूसरी यूरिया। और जब उस समय हम दूसरी यूरिया उसमें डालेंगे तो उसके साथ हमें जिंक मिला करके डालना चाहिए। एक एकड़ में आप पाँच से छः किलो जिंक का प्रयोग कर सकते हैं। इससे जो है आपके कल्ले काफ़ी अच्छे से निकलेंगे, साथ ही पौधों का विकास भी अच्छे से होगा। और रोपाई के समय हम जो खाद डालते हैं, जैसे हमने डीएपी डाली है, उससे जो पौधे हैं उसकी जड़ मजबूत होती है, जिससे कि पौधे गिरने का चांस नहीं होता है। और पोटाश डालने का जो फ़ायदा होता है वो ये होता है कि जड़ भी मजबूत होती है, दाने भी चमकदार होते हैं और रोग प्रतिरोधी भी हो जाता है। तो जैसे मैंने आपको कहा कि इसके भी ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया है, वो आप आई बटन में जा कर के देख सकते हैं। तो अभी हम यूरिया के topic कवर कर रहे हैं, तो हम यूरिया पे बात करेंगे। धान की फसल में अच्छे कल्ले बढ़ाने के लिए आपको संतुलित पोषक तत्वों का प्रयोग करना चाहिए। दूसरी यूरिया हमें धान में कल्ले निकलते समय देनी चाहिए, साथ ही पाँच से छः किलो प्रति एकड़ जिंक हमें मिलाना चाहिए।
हमें जितनी मात्रा में यूरिया डालनी है उसको हमें तीन भाग में डालना है। तो पहला हमने बताया कि आपको 10 से 15 प्रतिशत छिड़काव के माध्यम से दे दीजिए। दूसरा जो है हमें कल्ले निकलते समय डालनी चाहिए और उसमें जिंक मिला करके डालना चाहिए। जब कल्ले निकल रहे हों तो उस समय हमें दूसरी यूरिया को उसमें प्रयोग करना ही चाहिए। इसके बाद जब यूरिया के जो फ़ायदे हैं वो कल्ले ज़्यादा निकलते हैं, पौधे भी मजबूत होते हैं, गिरने की समस्या भी नहीं होती है इससे। अब किसान भाई जब इस समय आजकल के ज़माने में अधिकतर किसान भाई हैं जो कि हाथ से खरपतवार नहीं निकालते हैं, उसमें दवाइयों का प्रयोग करते हैं, खरपतवार नियंत्रण करते हैं। तो खरपतवार नियंत्रण कर, करने के बाद कभी-कभी क्या होता है कि जो खरपतवार नाशी दवा है उसका भी जो इफ़ेक्ट है वो हमारे पौधों पर दिखता है, या फिर नहीं भी दिखता है तो कुछ समय के लिए जो पौधों की बढ़वार है वो रुक जाती है। उस समय हमें उसकी पौध पौधे की बढ़वार ना रुके और लगातार बढ़ती रहे, अच्छे कल्ले निकलें और पौधा मजबूत हो, ग्रो करे, उसके लिए हमें 10 से 15 प्रतिशत जो यूरिया है उसको हमें फिर स्प्रे के माध्यम से दे देना चाहिए, इससे कि पौधे की ग्रोथ नहीं रुकती है। ये हमें उसमें डाल देनी चाहिए। अब हमें लगभग जैसे कि हमने आपको बताया कम समय वाली में कम डालना है, ज़्यादा समय वाली वैरायटी में ज़्यादा डालना है, तो इसके ऊपर मैंने भी एक वीडियो बनाया है, आप उसे देख लीजिएगा, आई बटन में मिल जाएगा आपको, साथ ही आपको एंड स्क्रीन पे भी मैं लगा दूंगा, मिल जाएगा। तो हमें ये थी जानकारी जो कि हमें खाद में डालनी चाहिए और तीन समय में यूरिया डालना चाहिए, क्योंकि तीन समय में यूरिया डालना हमारे फसल को समय समय पे सारे न्यूट्रिशन मिल जाता है। जो आखिरी जो हम स्प्रे इसमें करते हैं 10 से 15 परसेंट का, इससे जब हम 50 दिन के अंदर में तीसरा स्प्रे करते हैं 10 से 15 परसेंट का, तो इससे हमारा कल्ला जो है वो भी अच्छे निकलते हैं। साथ ही जो हम खरपतवार नियंत्रण करते हैं उससे जो पौधे की ग्रोथ रुकी होती है वो भी नहीं रुकती है, वो लगातार बढ़ता रहता है। और कम समय वाली जो वैरायटियाँ हैं वो लगभग 50 से 60 दिन के अंदर ही उसमें बालियों का जो है वो अंदर तैयारी उसमें शुरू हो जाती है, कल्लों के अंदर से बालियाँ निकालने के लिए वो प्रोग्रेस शुरू कर देता है। तो ये थी जानकारी जो हम आपके लेके आए। आगे भी हम धान की रिलेटेड ऐसी ही वीडियो बनाते रहेंगे। तो वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि खेती से जुड़ी हुई ऐसी ही वीडियोज़, खेती से जुड़ी हुई जानकारियाँ हम आपके लिए लाते रहते हैं। तो मिलते हैं किसी एक और वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए agriakash.